मेरा अपना मानना है कि प्रियांक कानूनगो नाम के एक व्यक्ति हैं जो NCPCR, the National Commission for Protection of Child Rights के हेड हैं, जो शाखा से ट्रेनिंग लेकर आए हैं और जब गैर राजनीतिक यात्रा में बच्चे ललक के राहुल जी के साथ आ रहे थे और ना राजनीति की कोई बात हो रही थी ना वोट की कोई बात हो रही थी, तो उन्होंने बड़े तगड़े से इलेक्शन कमीशन को चिट्ठी लिखी थी और इलेक्शन कमीशन ने फिर उसको उनके बोला ये हमारा अधिकार क्षेत्र नहीं, आपको जो करना है इस पे करिए आप, मुंह की खानी पड़ी थी। प्रियांक कानूनगो आज कौन सी कुंभकर्ण की नींद सो रहे हैं, ये हम जानना चाहते हैं। एक छोटी सी बच्ची को वोट मांगने के लिए उकसाया जा रहा है और वो वहां पर प्रधानमंत्री के बगल में खड़े होकर विशुद्ध राजनीतिक काम उससे कराया जा रहा है और प्रियांक कानूनगो कहीं खोते से लग रहे हैं, कहीं सो गए, किस खो में घुस गए। क्या उनके अंदर दम नहीं है? क्या उनको डर लग रहा है या आंखों पे पट्टी बांध ली है? ये अपने आप में एक सवाल है। लेकिन ये होता है अब्यूज ऑफ चाइल्ड चिल्ड्रन कि उनको रा-, विशुद्ध राजनीतिक कारणों के लिए रैली में वोट मांगने के लिए आप इस्तेमाल कर रहे हैं, ये है अब्यूज ऑफ चाइल्ड राइट्स। इस पर एनसीपीसीआर को जगना चाहिए, लेकिन आंखों पर पट्टी तो ऐसी बंधी है और कुंभकर्ण की नींद ऐसी सोए है प्रियांक कानूनगो जी कि अभी ट्विटर पर दिख नहीं रहे हैं। जी हाँ, चुनाव आचार संहिता भी लगी और मुझे ऐसा लगता है एक वीडियो है जिसको बीजेपी का हर व्यक्ति शेयर कर रहा है, हर व्यक्ति बड़ा सीना ठोक के उस वीडियो को शेयर कर रहा है और कह रहा है कि देखिए छोटी बच्ची ऐसा कर रही है। ये चुनाव आचार संहिता का उल्लंघन है, ये बच्चों के राइट्स का उल्लंघन है और ऐसे मामलों पर एनसीपीसीआर को जागना चाहिए। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि अपना दमखम और अपना करने का जज्बा वो उस शाखा पे रखा है जहां, जहां उन्होंने लास्ट अटेंड किया था।